किसान भाइयों, नमस्कार, मैं हूँ आपका होस्ट एंड दोस्त Sanjay dhaker. स्वागत है आपका SKN Agro News के अंदर। दोस्तों, काफ़ी सारे भाई कमेंट कर रहे हैं कि भाई सोयाबीन के ऊपर गर्मी के अंदर डिटेल वीडियो जो आप लगाते हैं उसकी डिटेल वीडियो बनाएँ। तो मैं अभी अपने खेत के अंदर आया हूँ और ये पूरा फार्म एक एकड़ का है। तो देख सकते हैं इसके अंदर सोयाबीन पंद्रह दिन की हो चुकी है। आज है उनतीस मार्च 2023 और इसको लगाया था चौदह मार्च के दिन। इसकी बुआई की थी हम सीड ड्रिल से और इसके एक दिन बाद हमने mini sprinkler system लगाए थे। और बात कर लेते हैं मिनी फुहारे की, तो इसमें पचास फुहारे ये देख सकते हैं आप, ये लगे हुए हैं। और इसके अंदर 400 मीटर जो ये बत्तीस एम एम पाइप देख रहे हैं आप, ये वाली, ये लिटिल पाइप ये लगा रखी है। और साढ़े सात एच पी का मोटर है हमारा, जो इसके ऊपर तीस से चालीस जो पिचहत्तर एम एम के पाइप होते हैं वाइट वाले, वो ज़मीन के अंदर डाल रखे हैं। तो मोटर अभी वहाँ पर दूर है, उधर साढ़े सात एच पी का है और पूरा एक एकड़ का जो फुहारा सेट है वो अपने साढ़े सात एच पी की मोटर पे चल जाते हैं। यहाँ पर हमने पचास फुहारे यहाँ पर लगा रखे हैं। सोयाबीन आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा है। इसकी वैरायटी है पंद्रह गुण सत्तर, जो पचानवे साठ के जैसी होती है, लेकिन उससे आठ से दस दिन जल्दी हार्वेस्ट हो जाती हैं। तो लाइन की लाइन की दूरी बात कर लेते हैं तो लाइन से लाइन में चौदह इंच का गैप रखा है। पिछले साल हमने छः इंच का गैप रखा था, तो उसमें उत्पादन अच्छा हुआ है, लेकिन इस साल हमने थोड़ी दूरी बढ़ा दी, क्योंकि उस समय क्या दिक्कत आई थी, जब हम छः इंच की दूरी रखते हैं उसमें एक तो कुल्पा नहीं निकाल सकते हैं, निराई गुड़ाई अच्छे से नहीं होती है, और उसमें क्या है कि हाइट थोड़ी बढ़ जाती है, उत्पादन थोड़ा सा कम मिलता है। गए साल हमें एक एकड़ के अंदर लगाया था दूसरे खेत के अंदर, तो उस समय हमें आठ कुंटल प्रति एकड़ का उत्पादन मिला, आठ से सवा आठ मान सकते हैं आप। और तो इस साल हमने गैप छोड़ दिया है, चौदह इंच का गैप लगा है, आप देख सकते हैं यहाँ पर। ये देखिए, जो हम बारिश में लगाते हैं, मानसून में कुलपे वगैरह निकालते हैं, उसी टाइप से हमने इसको बुआई की थी। इसके जो ये पूरा एक एकड़ का खेत है, इसमें हम पैंतीस किलो सीड डाला था, पंद्रह गुण सत्तर जो वैरायटी आती है। और बाकी फुहारे लगाए हैं, नया सेट खरीदा है इस साल हमने। देखिए पचास फुहारे तो यहाँ लग रहे हैं और एक पाँच बीघा का खेत और है, हमने वहाँ पर भी सोयाबीन लगाया तो एक सौ तीस फुहारे वहाँ पर लग रहे हैं। तो उसका भी मैं वीडियो के अंदर आपको थोड़ा शॉर्ट डाल दूंगा, वो आप देख सकते हैं। तो बात कर लेते हैं फुहारा का जो सेट है वो पच्चीस हज़ार के समथिंग एक एकड़ का सेट हमें कॉस्टली यहाँ पर पड़ा है। इसका इंस्टॉलेशन चार्ज अलग है और जो ट्रांसपोर्टेशन है वो अलग है। वहाँ जो ये असेंबल वाले हैं, कोई कंपनी के ब्रांडेड नहीं है। कंपनी का जो अगर हम ब्रांडेड ख़रीदते हैं, जैसे जैन इरिगेशन हो गया, ये ऐसे बहुत से मार्केट में कास्ता वाले हैं, ये अलग अलग कंपनी वाले हैं, मिराज वाले तो वो क्या कहते हैं, पर आरी का हज़ार रुपये चार्ज लेते हैं, यानी उसका जो थोड़ा कॉस्ट है वो थोड़ा महँगा है, यानी एक एकड़ का खर्चा तीस बत्तीस हज़ार से भी ज़्यादा आता है। तो हमने ये सारे असेंबल लिए हैं नली अलग कंपनी की है, फुहारा अलग कंपनी का है, ये लोहे की रोड अलग है, ये वाले सब सिस्टम मार्केट से ख़रीद के फिर असेंबल किए हैं तो उसका जो हमें चार्ज है वो पच्चीस छब्बीस हज़ार प्रति एकड़ आया है। और रफ एंड टफ है, इसको हमने चार साल से यूज़ कर रहे हैं, दूसरे वाले खेत के अंदर है। उधर जो सोयाबीन थोड़ा बड़ा हो गया है, महीने से ज़्यादा बड़ा हो गया है। उसके अंदर हम चार पाँच साल से यूज़ कर रहे हैं। पहले क्या लहसुन में लगाते हैं, लहसुन निकालने के बाद सोयाबीन बॉय करते थे गर्मी के अंदर। तो पानी अच्छा है, वाटर लेवल ऊपर है, यानी नदी है पास में, गंभीरी डैम से निकली हुई नदी है जो चित्तौड़गढ़ होती हुई आगे जा रही है। तो उसी के अंदर यह हमारा पास में नदी है, तो वाटर लेवल क्या है कि सौ फीट से ऊपर है, यानी पचास साठ फीट गहराई है, तो गर्मी में काफ़ी अच्छा पानी है। इसलिए हम ये सब करते हैं। अगर पानी नहीं है तो ये सब गर्मी में संभव नहीं है, क्योंकि हर तीसरे चौथे दिन सोयाबीन की फसल को पानी चाहिए। तो देखिए मैं और ये वाली जो आप देख सकते हैं, ये फुहारा से की है, इसमें सूखे के अंदर सोयाबीन डाल दिया था, इसके कोई फर्टिलाइज़र नहीं दिया अभी तक। जैसे लहसुन का खेत खाली हुआ उसमें रोटावेटर निकाला और मशीन से बुआई की और फिर इसके अंदर फुहारे लगा दिए, और तीन चार रोज़ के ऊपर वापस हम फुहारे चालू कर देते हैं। तो अभी देख सकते हैं मैंने आज ही बंद किए हैं, ये पेड़ मिट्टी से भरे हुए हैं। और पास में हमने, मेरे छोटे भाई हैं, उसको हमने मशीन से बुआई की है, उसमें साथ क्यारे भी बनाए हैं और उसने क्या मोटर से फ्लोट पानी छोड़ा है, तो वो सोयाबीन मैं आपको दिखा दूं। चलिए पास में ही है थोड़ा सा, यहाँ पर इस भाई की सोयाबीन मैं दिखा दूं आपको। वीडियो कंटिन्यू रखूँगा, कोई स्किप नहीं करूँगा। तो ये देखिए, ये उस भाई का है जिसमें सीड ड्रिल के साथ क्यारी बनी और बीज भी हमने डाला है। उसका एक बीघे का पूरा खेत है ये। अब देख सकते हैं अंकुरण में काफ़ी डिफरेंट है। यहाँ देखिए बीच में गैप है, क्योंकि हम फ्लोट पानी छोड़ते हैं तो बीज के ऊपर मिट्टी जमा हो जाती है, अंकुरण में काफ़ी दिक्कत होती है।
तो भाई इसके अंदर बीज भी हमने ज़्यादा ज़्यादा था, इसमें तकरीबन बीघे के अंदर तीस किलो बीज हमने डाल दिया था, तो भी जर्मिनेशन काफ़ी कम हुआ है। आप देख सकते हैं यही है फ्लोड पानी छोड़ने का, क्योंकि सोयाबीन होती हैं वो काफ़ी हल्की होती हैं, यानी जो अंकुरण होता है अगर उसके ऊपर मिट्टी आ जाती है तो अंकुरण में काफ़ी परेशानी होती है। यहाँ देखिए कहीं कहीं पर तो अंकुरण ही नहीं हुआ। तो यही कारण है मिनी फुहारे का। अगर इसको हम पहले खेत को गीला कर देते थे उसके बाद बिजाई करते हैं तो अंकुरण अच्छे से हो जाता, लेकिन सूखे में अगर बुआई कर रहे हैं तो मिनी फुहारे बेस्ट हैं। चलिए मैं आपको अपने खेत के ऊपर लेके आता हूँ। ये देखिए, अब देखिए सूखे के अंदर बुआई हमने भी की, उस भाई ने की, उसने फ्लोट पानी चलाया है और हमने mini sprinkler से पानी छोड़ा है। तो आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा ग्रोथ किया है सोयाबीन ने। और आगे समय समय पर हम सारे अपडेट देते रहेंगे सोयाबीन वाले शॉर्ट वीडियो के माध्यम से। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करना, और भी डिटेल वीडियो हम आपको बता देंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, all the best.